जोबनेर टाइगर्स पहुँची सेमीफाइनल में। शहर के लाल क्लब स्टेडियम पर खेली जा रही राष्ट्रीय टी ट्वेंटी वारी सोलर कप क्रिकेट प्रतियोगिता में पूल सी के खेले गए मुकाबलों में जोबनेर टाइगर्स ने लगातार तीन मैच जीत पर रन औसत के आधार पर सभी पूल में टॉप रहते हुए प्रतियोगिता के सेमीफाइनल में प्रवेश कर लिया। जोबनेर टाइगर्स ने गनी ग्लाइडर्स अमृतसर को बयासी रन के बड़े अंतर से हराया। टॉस जीतने के बाद पहले खेलते हुए जोबनेर टाइगर्स की टीम ने 20 ओवरों में छह विकेट के नुकसान पर दो सौ पैंसठ रन का विशाल स्कोर खड़ा किया। जवाब में ग्लाइडर्स अमृतसर की टीम एक सौ तिरासी रन पर ही सिमट गई। दूसरे मैच में दिल्ली बीस से बीस क्रिकेट एसोसिएशन की टीम ने हिमाचल क्रिकेट क्लब चंडीगढ़ को छियानवे रन से हराते हुए प्रतियोगिता में अपने सफर को जीत के साथ समाप्त किया। दिल्ली की टीम ने 20 ओवरों में सात विकेट के नुकसान पर 217 रन बनाए। जवाब में हिमाचल की टीम 124 के स्कोर पर ही ऑल आउट हो गई। ग्रामीणों की चेतावनी के बाद हरकत में आए अधिकारी, पेयजल संकट के निदान का दिया भरोसा। उपखंड के मंडावरी कस्बे की सकरपुरिया मालियों की ढाणी में पिछले छह वर्षों से व्याप्त पेयजल संकट से त्रस्त ग्रामीणों द्वारा पंचायत राज चुनावों के बहिष्कार की धमकी दिए जाने के बाद गुरुवार को उपखंड प्रशासन भी हरकत में आ गया। गुरुवार को मौके पर नायब तहसीलदार भरोसी लाल, जलदाय विभाग के सहायक अभियंता जालंधर मीना, मंडावरी पटवारी मिश्री लाल मीना एवं ग्राम विकास अधिकारी मुकेश कुमार मीना का दल पहुँचा और क्षेत्र में व्याप्त पेयजल संकट के बारे में जानकारी ली। नायब तहसीलदार ने ग्रामीणों को भरोसा दिया कि कहा कि पेयजल की समस्या के बारे में उच्च अधिकारियों को अवगत करा दिया जाएगा और शीघ्र ही पेयजल संकट का निदान कर दिया जाएगा। नायब तहसीलदार ने भरोसा दिया, फिलहाल टैंकरों द्वारा पेयजल आपूर्ति की जाएगी और चुनाव आचार संहिता हटने के बाद एक कल पॉइंट व हैंड पंप लगवा दिया जाएगा।
कब तक?
गांवों में जमी बर्फ की परतें, पाला पड़ने की आशंका से किसान हुए चिंतित। क्षेत्र में गुरुवार को कड़ाके की ठंड का प्रकोप रहा। इस दौरान गांवों में जगह जगह खुले पानी व खेतों में बर्फ की परतें भी जम गई। पिछले कुछ दिनों की राहत के बाद गुरुवार को ठिठुरन व ठंडी हवाओं ने भी ठंड के प्रकोप में और अधिक किया। वहीं दूसरी ओर दोबारा ठंड बढ़ने से किसान अब पाला पड़ने की आशंका से किसान भी चिंतित नजर आए। व्यंजन प्रतियोगिता का आयोजन रामगढ़ पचवारा के आदित्य शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय में जारी खुला सत्र कार्यक्रम के तहत गुरुवार को व्यंजन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें सभी प्रशिक्षु शिक्षक शिक्षिकाओं ने बड़े उत्साह के साथ शिरकत किया। इस मौके पर संस्थान के सचिव मोहन लाल सैनी, निर्देशक कमलेश शर्मा समेत सभी शिक्षकगण भी मौजूद रहे।